हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनूप और आप देख रहे हैं लॉगिन Computers. आज का हमारा ये वीडियो हार्डवेयर रिपेयरिंग पे है, जो कि Lenovo का एक laptop है ThinkPad E470, जिसका हम लोग कीबोर्ड replace करेंगे। और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि कैसे replace करना है keyboard को। तो आइए चलते हैं वीडियो में। तो यही है हमारा laptop, जो कि Lenovo का thinkpad है, मॉडल है इसका E470। तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसका बैक साइड से ये तीन जो हमारा स्क्रू है उसको ओपन कर लेना है। तो चलिए देखिए, मैं वन बाय वन करके तीनों स्क्रू को खोल लेता हूँ। तो आप अगर चैनल पे नए हैं और ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए हम अब स्क्रू खोल लिए हैं तीनों और ये हमारा बैक पैनल ओपन हो गया। तो अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या करना है। ये हमारा तीन स्क्रू का वो नीचे सेट बना हुआ होगा, उस पर keyboard का आइकन बना हुआ होगा इसके पास। तो इन तीनों keyboard के आइकन जिस पे बने हुए हैं उन तीनों स्क्रू को हमें बारी बारी से ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं की को खोल रहा हूँ तीनों को। तो फ्रेंड्स, मेरे इस laptop का जो keyboard है, keyboard का एक एरो बटन है जो टूट चुका है, जिसकी वजह से मुझे ये कि पूरा का पूरा कीबोर्ड replace करना पड़ रहा है। तो इस मॉडल का जो Lenovo का E470 है, इसका keyboard का क्वालिटी थोड़ा सा फिनिशिंग क्वालिटी सही नहीं लगा मुझे, क्योंकि इसकी क्वालिटी ऐसी है कि अगर थोड़ा सा भी मिसबिहेव या गलत तरीके से बटन प्रेस हो गया तो इसका बटन निकल जाता है। इसीलिए इसकी क्वालिटी मुझे ख़ास नहीं लगती है keyboard की। तो चलिए मेरा तीनों स्क्रू खुल चुका है। अब मैं बैक पैनल को लगा देता हूँ पीछे और laptop को सीधा करके, और ये keyboard को हल्के हाथों से बैक साइड में प्रेस करना होगा और उसके बाद निकालेंगे तो ये निकल जाता है। उसके बाद इसके दो जैक होंगे, उनमें से इसको हल्के से प्रेस करके ऊपर की तरफ खींचेंगे तो ये निकल जाएगा, और ये दूसरा वाला है, इसको भी खींचेंगे तो निकल जाएगा। इसमें एक जैक हमारा keyboard के लिए होता है और दूसरा वो टच पैड के लिए होता है जो रेड कलर का होता है। तो चलिए यहाँ पे मेरा दूसरा keyboard आ चुका है, अब मैं इसको लगाऊंगा। तो फिर उसी की तरह ये हमारा दो जैक हैं, जो एक टच पैड के लिए है और एक keyboard के लिए। तो पहले हम टच पैड वाले को लगा लेंगे नीचे और इसको लगा के फिर प्रेस कर देना है हल्के हाथों से ऊपर से इसके लॉक को, और फिर वैसे ही दूसरा वाला भी लगाना है और ऊपर से लॉक को प्रेस कर देना है। तो देखिए मैं लगा के प्रेस कर देता हूँ और ये हमारा बैठ गया, सेट हो गया। और इसको फिर हम वापस उसको हल्के से हाथों बैक साइड में लगाएंगे, फिर उसको रख के और बराबर रख के और फिर आगे की तरफ खींचेंगे उसको और बारी बारी से सारे लॉक को फंसा लेंगे। तो देखिए ये हमारा सेट हो गया, बिल्कुल परफेक्ट फिट हो गया। तो अब हम ऑन करके चेक कर लेते हैं keyboard working कंडीशन में है या नहीं है। तो अब हमारा laptop ऑन हो रहा है तो देखिए अब ये ऑन हो चुका है और इस पर हमारी बिटलॉकर की पॉलिसी लगी है, तो इसे पे हम चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा कीबोर्ड प्रॉपर टाइप हो रहा है। तो चलिए अब फिर हम तीन जो हमने स्क्रू खोला था वो भी हमने लगा लिया है, देखिए बिल्कुल परफेक्ट। और इसके बाद हम ये बैक पैनल को लगा लेंगे और हमारा keyboard replacement का जो प्रक्रिया है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने टेक्निकल दोस्तों के बीच वीडियो को शेयर कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट अगले टॉपिक के साथ। धन्यवाद।